हेलो गाइस, नमस्कार, मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम gk के मोस्ट इम्पोर्टेंट 20 क्वेश्चंस को पढ़ने वाले हैं। सो मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा शुरू से एंड तक। और एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए दोस्तों, कि आप लोगों के लिए मैंने एक मॉडल पेपर तैयार किया है जो कि काफ़ी मेहनत से मैंने तैयार किया है। तो उस, अ, मॉडल पेपर का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। थोड़ा सा पैसा आपको पेमेंट करना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी मेहनत से, आ, बनाया है, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर आप पे कर देंगे तो मेरे लिए भी अच्छा होगा और आप लोगों को थोड़ा लगेगा कि हाँ हमने पे किया है, तो थोड़ा उसको आप उसको सिंसियर तरीके से, आ, हल करेंगे, ठीक है। 90 मिनट का, आ, आ, क्वेश्चन पेपर है, 100 क्वेश्चंस हैं, ठीक है। और जिस प्रकार से आपका सिलेबस है सेम टू सेम उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग उसको बनाया गया है। तो आप लोग इस मॉडल पेपर को ज़रूर हल कीजिएगा, मेरा रिक्वेस्ट है आप लोगों से, डाउनलोड कीजिएगा, हल कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है ना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है मैंने, ठीक है। बहुत ज़्यादा नहीं, नॉमिनल सा कॉस्ट है उसका, केवल 15 रुपये, ठीक है। और बहुत ही शानदार तरीके से मैंने उसे डिज़ाइन किया है, ठीक है, मैंने उसे बनाया है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा, ठीक है, और उस मॉडल पेपर को सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग, आ, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। और पहला प्रश्न देखते हैं हम लोग, भारत के किस राज्य में कपास मिलों की संख्या सबसे अधिक है? Which state of India has the highest number of cotton mills, ठीक है ना दोस्तों। तो यहाँ पे कौन सा राज्य है जहाँ पर कपास के मिलों की संख्या सबसे अधिक है, आपको बताना है। ऑप्शंस आप देख रहे हैं यहाँ पर, आ, कर्नाटक है, उत्तर प्रदेश है, गुजरात है, महाराष्ट्र है। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही है? यहाँ पर अगर आप ऑप्शन नंबर 4 के साथ में तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है, महाराष्ट्र, ठीक है। कितने मिल्स हैं यहाँ पे? तो 122 मिले हैं, ठीक है, ठीक है, 122 मिल्स हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, आ, नीली क्रांति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? ठीक है, blue revolution is related to, options है milk production, onion production, fish production, food production. यहाँ पे ऑप्शंस आप देख रहे हैं, इन ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा आपको बताना है। कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है दोस्तों? तो ये है आपका फिश प्रोडक्शन, ठीक है, इसे हम फिशरी प्रोडक्शन भी कहते हैं, ठीक है ना। अब ये देखो ब्लू रेवोल्यूशन जो है, नीली क्रांति जो है, कैसे याद रखोगे कि मछली से संबंधित है, फिश प्रोडक्शन से संबंधित है। तो मछली जो है पानी में रहती है, पानी का कलर कैसा होता है? ब्लू होता है, ठीक है, इसलिए हम इस तरीके से याद रख सकते हैं नीली क्रांति का संबंध किससे है, तो फिश से है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, लोनार झील कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं महाराष्ट्र, सिक्किम, मणिपाल, तमिलनाडु।
आप ऑप्शन देख रहे हैं, किस ऑप्शंस के साथ में आप लोग कमेंट करिएगा। लोनार झील कहाँ स्थित है, कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो ये जो लोनार झील है ये महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। लोनार झील का निर्माण कैसे हुआ था? तो एक उल्का पिंड गिरा और वहाँ पर झील का निर्माण ले लिया, ठीक है। इस झील को नवंबर 2020 में रामसर साइट में सम्मिलित किया गया है, ठीक है, इसलिए ये थोड़ा सा फेमस भी है और एग्जाम में आने का थोड़ा चांस भी बनता है, ठीक है। इस, अ, लोनार झील की जो गहराई है कितनी है? 150 मीटर, ठीक है, 150 मीटर। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। लोकटक झील कहाँ स्थित है? ठीक है, where is the Loktak lake located? Options है मणिपुर, तमिलनाडु, उड़ीसा और सिक्किम। कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही होगा दोस्तों? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है मणिपुर, ठीक है, मणिपुर। और इस लोकटक झील का जो एरिया है, ठीक है, क्षेत्रफल जो है 287 किलोमीटर स्क्वायर है। ओके, इसमें इकलौता तैरता हुआ पार्क स्थित है जिसका नाम है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। क्या नाम है? केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। ये दुनिया का क्या है? अ, इकलौता तैरता हुआ पार्क है। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। कंप्यूटर सिस्टम जिसे किसी भी संग्रह यंत्र की आवश्यकता नहीं होती है। Computer system that does not requires any storage device, ठीक है, वो कौन सा कंप्यूटर? यहाँ पे देखिए चार प्रकार के कंप्यूटर के बारे में बात की गई है। यहाँ पे ऑप्शंस देख लीजिए, analogue, digital, hybrid, third generation computer. तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है एनालॉग कंप्यूटर, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अंतरिक्ष में पहला सैन्य अभ्यास शुरू किया है, पूछा गया मतलब किसने शुरू किया है, ठीक है। तो started the first military exercise in space, किसने शुरू किया है, किस देश ने शुरू किया है? यहाँ पे देश का नाम लिखा है, चाइना है, फ्रांस है, अमेरिका, ब्रिटेन। ओके, तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर टू जो है वो करेक्ट हो जाएगा, फ्रांस। फ्रांस ने आ, सब मतलब आ, पहला सैन्य अभ्यास शुरू किया है अंतरिक्ष में। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का मुख्यालय है, ठीक है, तो इस कला केंद्र का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट है, न्यू दिल्ली में। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं।
आईपीएल 2021 का कौन सा संस्करण है? ठीक है, मतलब 2021 में जो आईपीएल होने जा रहा है इसका कौन सा वर्जन हो रहा है? ठीक है, थर्टीन्थ, फोर्टीन्थ, ट्वेल्थ, फिफ्टींथ, कौन सा वर्जन है, कौन सा संस्करण होने होने जा रहा है? तो ये है फोर्टीन्थ, चौदहवां संस्करण होने जा रहा है। ठीक है, अच्छा ये इससे पहले जो 2020 वाले में हुआ था, ठीक है, 2020 में कौन सा संस्करण हुआ था? तो तेरहवां हुआ था, तभी तो चौदहवां अभी होगा 2021 में। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य में सैमसंग ने इनोवेशन लैब स्थापित किया है? ऑप्शंस हैं उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, आंध्र प्रदेश। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, कहाँ पर स्टार्ट किया है? तो दिल्ली में स्टार्ट किया है। ठीक है, कहाँ पर? दिल्ली में स्टार्ट किया है। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं, कौन भारत के प्रधानमंत्री बनने से पहले एक मुख्यमंत्री नहीं थे? ठीक है, मतलब बिना मुख्यमंत्री बने ही वो डायरेक्ट प्रधानमंत्री बने। कौन थे वो? ऑप्शंस है मोरारजी देसाई, चरण सिंह, इंदिरा गांधी, वीवी सिंह। तो इसका जो राइट आंसर है वो है इंदिरा गांधी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, तीरथ सिंह रावत किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं? ठीक है, अभी हाल ही में बने हैं, तो आ, किस राज्य के हैं? तो यहाँ पे जो राइट आंसर बनता है वो है उत्तराखंड। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं, आ, सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ठीक है, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? Where is the headquarter of SAARC? तो इसका जो राइट आंसर है वो है काठमांडू में। ठीक है, काठमांडू कहाँ है? नेपाल में, नेपाल की राजधानी है काठमांडू। अगला प्रश्न है, असेंबली बम कांड में भगत सिंह के साथ कौन मुख्य आरोपी था? ठीक है, who was the main accused along with the Bhagat Singh in the assembly bombing? ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है बटुकेश्वर दत्त। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? ठीक है, तो यूनेस्को का जो मुख्यालय है वो है फ्रांस के पेरिस में। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं, दक्षिण पश्चिम मानसून किससे उत्पन्न होता है? ठीक है, अरब सागर से, हिंद महासागर से, बंगाल की खाड़ी से, हिमालय से, Arabian Sea, Indian Ocean, Bay of Bengal, Himalaya, किससे? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है अरब सागर से उत्पन्न होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, स्वांग किस राज्य का लोक नृत्य है? तो यहाँ पे ऑप्शंस हैं उड़ीसा, मणिपुर, हरियाणा, गुजरात। ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है दोस्तों हरियाणा। ठीक है, हरियाणा राज्य का एक लोक नृत्य है स्वांग। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, जाकिर हुसैन का संबंध किससे है? With whom is Zakir Hussain related? Okay, तो ऑप्शन देखिए, रीना, यहाँ पे सॉरी बीना होगा, ठीक है, ऑप्शन है बीना और तबला, फ्लूट, संतूर। तो जाकिर हुसैन का जो संबंध है वो तबला से है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, दुनिया का सबसे ऊंचा क्रिकेट का मैदान कहाँ स्थित है? तो where is the world highest cricket ground located? तो इसका जो राइट आंसर है वो है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और इसकी ऊंचाई कितनी है, मतलब कितने ऊंचाई पर ये स्थित है? 2400 मीटर ऊंचाई पर है। कितने मीटर ऊंचाई पे? तो 2400 मीटर ऊंचाई पे। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में स्थित है विश्व का सबसे ऊंचा क्रिकेट मैदान, ठीक है। ये भारत का सबसे ऊंचा क्रिकेट का मैदान भी कह सकते हैं इसको, और विश्व का सबसे ऊंचा क्रिकेट का मैदान मतलब ऊंचाई पर, ठीक है, 2400 मीटर ऊंचाई पर स्थित है ये, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्ष 2022 का कॉमनवेल्थ गेम कहाँ आयोजित होंगे? ठीक है, ऑप्शन है जर्मनी, फ्रांस, इंडिया, यूके। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों क्या है? यूके है, ठीक है। यूके के इंग्लैंड के बर्मिंघम शहर में, ठीक है, कहाँ पर? बर्मिंघम, बर्मिंघम, ठीक है, शहर में आयोजित होगा 2022 का जो सी डब्ल्यू जी, ठीक है, कॉमनवेल्थ गेम्स, ठीक है। और पहली बार सी डब्ल्यू जी कब खेला गया था? तो 1930 ईस्वी में खेला गया था। कहाँ पर खेला गया था? तो कनाडा में खेला गया था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी की सतह के पास की मुख्य परत कौन सी है? यहाँ पे ऑप्शन देखिए, समताप मंडल है, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल और आयन मंडल। तो इसका जो राइट आंसर है वो है क्षोभ मंडल में, ठीक है। कौन सा मंडल? क्षोभ मंडल जो है पृथ्वी की सतह के सबसे नज़दीकी परत है, ठीक है। ये आपका क्या वायुमंडल की जो परत कहते हैं इसको, ये सब क्या है? वायुमंडल की परतें हैं, ठीक है। तो ये पृथ्वी की सबसे नज़दीकी परत है क्षोभ मंडल, ओके। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल साबित होगी, और वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले हर एक इम्पोर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।